Welcome to electrical department. Jindal aluminium limited company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024, जहां पर Freshers अप्लाई कर सकते हैं। यस, ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है। परमानेंट जॉब है, किसी प्रकार का कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है। डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग और ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाला गया है। इसके अलावा इसमें और भी पोस्ट के लिए वैकेंसीज हैं। कंपनी की तरफ से आपको जो सीटीसी देखने को मिलेगा 2.3 लाख पर एनम से लेकर 5.3 लाख पर एनम तक का सीटीसी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। डिप्लोमा, डिग्री और आईटीआई के फ्रेशर कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर अभी तक आपको इस चैनल पर आपके ब्रांच के अकॉर्डिंग जॉब अपडेट देखने को नहीं मिला है तो आप लोग अपना ब्रांच और किस ईयर के पास आउट हैं वो आप लोग कमेंट कर दीजिए, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो हो आपके ब्रांच से रिलेवेंट जॉब अपडेट हम लेकर आ सके। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसी जो है लिंक्डइन पर अभी एक दिन पहले ही पोस्ट किया गया है, तो बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है और ये वैकेंसी पोस्ट किया गया है गौरव हर्ष के द्वारा, जो कि जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड कंपनी में प्लांट हेड हैं। इनके द्वारा ये वैकेंसी पोस्ट किया गया है। इसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हैं, वहां से क्लिक करके आप इस वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं कंपनी का नाम जो है जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड है और यहाँ पर मल्टीपल पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाला गया है। बात करें कौन कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसी है तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ट्रेनी इंजीनियर, यानी कि अगर आप डिप्लोमा पास किए हैं तो आपके लिए जो पोजीशन होगा डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का होगा, और अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपका ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन होगा, और अगर आप आईटीआई के थ्रू इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो आपका टेक्नीशियन ट्रेनिंग के पोजीशन पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ट्रेनिंग इंजीनियर के अलावा प्लांट इंजीनियर और मैनेजर की पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया है। अगर इसमें आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पर आप Freshers हैं तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं degree, diploma, ITI in electrical, mechanical, civil engineering. कौन कौन से ब्रांच हमने आपको यहाँ पर बता दिया। अगर आपने डिग्री किया है, diploma, ITI, electrical, mechanical, civil. अब आईटीआई वालों के लिए ट्रेड की बात करें तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड जो ट्रेड होता है वो यहाँ पर एलिजिबल होंगे, मैकेनिकल से रिलेटेड जो ट्रेड होता है वो एलिजिबल होंगे, और यहाँ पर सिविल से कोई वो ट्रेड नहीं होता है, तो इसमें आप लोग डिप्लोमा डिग्री वाले अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस का, तो इस प्रकार की जो वैकेंसीज होती है उसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है आपका वो ऑनलाइन इंटरव्यू के माध्यम से होता है। सबसे पहले आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। अगर आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होता है तो जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड के एचआर की तरफ से आपके पास मेल आएगा कि आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड हुआ है और आगे के प्रोसेस के लिए वहीं पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसमें कोई असेसमेंट नहीं होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से आपको इसमें सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो आपका इसमें जो डिप्लोमा, आईटीआई और बीटेक यानी जो ट्रेनिंग की पोजीशन होगा वहां पर आपको डिप्लोमा के लिए यहाँ पर 2.3 एलपीए का सीटीसी देखने को मिलेगा आईटीआई डिप्लोमा वालों के लिए, और बीटेक वालों के लिए यहाँ पर 3.2 लाख पर एनम का सीटीसी देखने को मिल जाएगा। जैसे आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होगा इसमें आपको जेई की पोजीशन पर रखा जाएगा और तब आपका जो सीटीसी होगा 5.2 लाख पर एनम का सीटीसी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसमें अप्लाई कैसे करना है। देख सकते हैं यहाँ पर एचआर का ऑफिशियल ईमेल आईडी दिया गया है, इस पर आपको एप्लीकेशन को सेंड करना है। ठीक है, एप्लीकेशन यानी कि आपका रिज्यूम अटैच करके एप्लीकेशन उनको सेंड करना है। आप ये कैसे करना है, तो अगर आप डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो लिखेंगे application for diploma engineer trainee और इसके बाद अपने थोड़ा सा एक कवर लेटर टाइप का आप लिख देंगे। वो फॉर्मेट आपको हम दिखा देते हैं कैसे आपको लिखना है। अब बात करते हैं इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो जिस भी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर, आपको अप्लाई करना है तो वहाँ पर आप ईमेल में जाएंगे, वहाँ पर सब्जेक्ट में लिखेंगे एप्लीकेशन फॉर, अगर आप डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो लिखेंगे application for diploma engineer trainee. Graduate engineer trainee है तो लिखेंगे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी। और अगर आप आईटीआई के थ्रू इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो आप लिखेंगे एप्लीकेशन फॉर टेक्नीशियन ट्रेनी। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम लिखना है, ठीक है। डियर हायरिंग मैनेजर नेम, यहाँ पर नाम पता है तो नाम लिख देंगे। फिर इसके बाद लिखेंगे I hope this email finds you well, ठीक है। इतना फॉर्मेट आपको सेम लिखना है। माई रोल एट, यहाँ पर एट लिखेंगे, एट के बाद यहाँ पर JSW Steel लिखा है तो आप एडिट करेंगे इसको और लिखेंगे यहाँ पर जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड, ठीक है। इसके बाद यहाँ जो भी चीज़ें यहाँ पर लिखा गया है वो लिख देना है। कंपनी का नाम आपको चेंज कर देना है, JSW Steel की जगह जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड आपको लिखना है। और लास्ट में आपको यहाँ पर पूरा अपना नाम और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको लिखकर अपने रिज्यूम को यहाँ पर अटैच कर देना है। काफ़ी स्टूडेंट को मैंने देखा है, मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल आईडी दिया है, वो किसी दूसरे पर्पज़ के लिए दिया है तो मेरे पास भेज देते हैं। तो आपको अब मेरे पास नहीं भेजना है, नोटिफिकेशन का लिंक और अप्लाई लिंक में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके देखेंगे एचआर का ऑफिशियल ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगा, तो या फिर हम डिस्क्रिप्शन में एचआर का ऑफिशियल जो ईमेल आईडी है वो प्रोवाइड कर देंगे। तो इस प्रकार से आपको इसमें अप्लाई करना है, ईमेल को आप अपने रिज्यूम को ईमेल में अटैच करके एचआर को भेजना है। तो ये था वैकेंसी जिंदल एल्युमिनियम लिमिटेड की तरफ से ट्रेनिंग इंजीनियर की पोजीशन के लिए। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। सारा प्रोसेस हमने बता दिया है और जो भी लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। इस वैकेंसी के रिगार्डिंग आगे जो अपडेट आएगा वो आपको TELEGRAM चैनल पर देखने को मिलेगा, तो TELEGRAM चैनल ज्वाइन करना ना भूलें। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।